खान और आप हैं Real Express के साथ। राजस्थान में चुनाव की राह कांग्रेस के लिए कैसे हुई आसान और गहलोत सचिन विवाद सुलझा या नहीं? कांग्रेस ने कहा बिना सीएम चेहरे के लड़ा जाएगा चुनाव, इससे होगा किसका फायदा, सचिन या फिर गहलोत? कैसी होने वाली है अब राजस्थान में सियासत, हम लाए हैं आपके लिए ये अपनी रिपोर्ट। राजस्थान को लेकर बड़ी बैठक के बाद कांग्रेस ने यह ऐलान कर दिया कि पार्टी विधानसभा चुनाव में किसी चेहरे को आगे बिना जाएगी। sachinpilot को इसमें अपनी जीत नजर आ रही है। वहीं अशोक गहलोत का खेमा भी खुश है, क्योंकि राजस्थान में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और sachinpilot की राड़ कैसे सुलझेगी, आइए जानते हैं। कांग्रेस ने इसे लेकर 6 जुलाई को बड़ी बैठक बुलाई थी। कांग्रेस मुख्यालय में इस बैठक में पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी मौजूद थे। इस बैठक के बाद जो सबसे बड़ी बात निकल कर आई वो ये है कि पार्टी ने बिना किसी चेहरे को आगे किए चुनावी मैदान में उतरने का फैसला लिया है। राजस्थान को लेकर कांग्रेस का यह फैसला sachinpilot की जीत और गहलोत के लिए सख्त संदेश की तरह देखा जा रहा है। बैठक के बाद sachinpilot कांग्रेस मुख्यालय से निकले तो सभी मुद्दों पर सार्थक, व्यापक और अहम चर्चा की बात की है। उन्होंने कहा कि राजस्थान में फिर से कांग्रेस की सरकार बनाने के लिए संगठन, मंत्री और विधायक मिलकर काम करेंगे। सचिन ने इससे पहले कुछ नहीं कहा, लेकिन उनके चेहरे की मुस्कान बता रही थी कि बैठक के नतीजे उनके लिए उत्साहजनक ही रहे हैं। कांग्रेस के संगठन महासचिव केसी वे-, केसी वेणुगोपाल ने राजस्थान चुनाव में बिना सीएम फेस के उतरने का फैसला किया। उन्होंने ये भी जोड़ा कि चेहरा आगे करके चुनाव लड़ना पार्टी की परंपरा ही नहीं रही है। वहीं ऐसा देखा गया है कि छत्तीसगढ़ को लेकर हुई बैठक के बाद मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के चेहरे को आगे कर चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया गया है। अब सवाल ये उठता है कि इस पूरे घटनाक्रम में बीजेपी कहां गायब है? वे विपक्ष की भूमिका में राजस्थान सरकार में पड़ी फूट पर कोई पक्ष रखती ही नहीं दिखी, ना ही जनता के मुद्दे पर कोई राय रखती हुई दिखाई दे रही है। माना जा रहा है कि वसुंधरा राजे अपनी शर्तों पर अड़ी हैं और बीजेपी आला कमान अपनी शर्तों पर। राजनीतिक विशेषज्ञों की माने तो विपक्ष की भूमिका में पूरे कार्यकाल खुद sachinpilot ही विपक्ष रहे हैं। वे आए दिन परीक्षाओं में होने वाली धांधली, भ्रष्टाचार को लेकर आवाज उठाते रहे हैं। अब sachinpilot का ही गहलोत के साथ चुनाव लड़ना कांग्रेस के लिए रामबाण साबित हो सकता है। विशेषज्ञों की माने तो हर पांच साल बाद सरकार बदलने का यह ट्रेंड इस बार कांग्रेस तोड़ने जा रही है। हमारी इस रिपोर्ट पर अपनी राय हमें देना ना भूलें। तब तक के लिए जुड़े रहें Real Express के साथ।